नमस्कार बाजार आज और कल में आप सभी का स्वागत हैं मैं हूँ स्वाथी रायना बताएंगे आपको बाजार में आज का पूरा अक्शन साथी कल के लिए क्या रहे है आपकी स्ट्वाटेजी और शेरों में कमाई के शांदार मौके भी वाटसेप करें नमबर है हमारा 958 22 2266 साती आप हमें फेस्बुक पर अड़रेट जी बिजनस ऑनलाइन और ट्विटर पर अड़रेट जी बिजनस पर अपने सवाल भीड सकते हैं हैं हैश्टाग बाजार आज और कल लिख कर और आपके कल के तयारी कराने के लिए जी बिजनस क मैनेजिंग एडिटर अनल सिंग्वी से जानेंगे कल के बाजार पर खास स्ट्राटेजी और एक और खास महमान पर इचेर करा दे सेथी फिर्मार्ट के अमडी विकास सेथी हैं हमारे साथ विकास जी स्वागत करते हैं आपका हम आज के शो में बाचीत करेंगे आपसे शुरू लेकिन उससे पहले आज के बाजार पर एक नजर ज़रा डाल लेते हैं मंगलबार का दिन बाजार में हर्याली वाला दिन रहा सेंसेक्स 400 अंकों से ज्यादा की तेजी के साथ 62,533 के लेवल पर बंध हुआ निफ्टी में दिखा 111 अंकों का उच्छाल और ये 18,600 के पार बंध होने में कामियाब रहा बैंक निफ्टी रोज नए रिकॉर्ड बना रहा है आज इसने 43,983 का नए इंट्रेडे रिकॉर्ड भी बनाए और आखिर में 238 संग चड़कर करीब 43,950 के पास जाकर हुआ बंध आईए अब एडिटर स्टेक में अनुल जी से समझते हैं कि आज बाजार में तेजी के बड़े ट्रिगर्ज क्या रहे दो हफतों तक सिमित दाएरे में कारोबार करने के बाद भारती बाजारों ने आज दिखाया दमदार एक्शन हाला कि बैंक निफ्टी तो लगाता रिकॉर्ड हाई बना ही रहा है पिछले दो नियों से और आज फिर से नया रिकॉर्ड हाई बना दिन के दोरान भी और क्लोजिंग बेसिस भी 44,000 से कुछ ही दूर बचा महच 15-17 पॉइंट और ये अब नया इतियास बना है 43,983 के हाई का और जहां हम बन्द हुएं बैंक निफ्टी पर 43,950 के आसपास जाई सी बात है ये तो रिकॉर्ड हाई है निफ्टी ने भी लंबे समय तक 43,500 के आसपास रहने के बाद 4 दिनों के उपरी स्टरों के आसपास 48,600 के आसपास आज क्लोजिंग दिये शान्त शुरुआत हुई जबकि गलोबल संकेत काफी बैतर थे एफाइस की बिकॉली का दवाव थोड़ा कम हुआ है बाजार हलके ही है और साथी साथ कल देर शाम जो महंगाई के आँकड़े आए थे भारती बाजारों के लिए और साथी इंडेसिनल प्रोड़क्शन की ग्रोथ जो गटकर आई इन सबसे भारती बाजारों के लिए आज पोजिटिव संकेते हैं इन positive संकेतों के दम पर शुरुआत सुस्थ हुई और सुस्थ शुरुआत होने के बाद समय बिताने के बाद बाजार ने दीमें दीमें रफ़तार पकड़ी और यह रफ़तार दूसरे हाफ में और बैतर होती दिखी जा दाव फूचर्स भी सुस्थ होने के बाद 50-60 पॉइंट की तेजी दिखाते हो नज़रा है अच्छी बात यह रही दिन के निशले सुनके आसपास खुले दिन के हाईस लेवल के आसपास बंद हुए बाजार यह एक बढ़िया एक्शन रहा तो दिन के हाई के करीब निफ्ट होई वो काफी अच्छी कही जा सकती है आई अब विकास सेठी का रुख कर लेते हैं विकास जी कैसे लगे आपको आज के बाजार चौत तर्फा तेजी आज हमने देखी बाजार में बैंक निफ्टी तो नए हाई लेवल्स पर भी पहुँचा क्या एक्सपेक्ट करें आज उसके बाद जो हमारे CPI नमबर्स आई जैसे अभी आनिल जी जिकर कर रहे थे वो काफी अच्छे आए मतब नीचे आए 6% से भी नीचे आगे और अब रियल इंट्रेस टेट भी पॉजिटिव हो गई तो इन सब को देखते वे बजार में एक अच्छी तेजी का महूल था फिर आज जब हमारे बजार में के अब जो नमबर्स आए हैं बजार बन्द होने के बाद तो FIA इसके काफी बिनों के बाद cash market में खरिदारी के आखड़े आए हैं 620 करोड की खरिदारी कर रही है और अब ही जब मैं बात कर रहा हूं तो ऐसे देखने में आ रहा है कि US में जो CPI नमबर से बहुत ही अच्छे हैं मुझे लगता है ये तेजी बिल्कुल बरकरार रहनी चाहिए अच्छी कॉलिटी के स्टॉक्स में निवरसी तरहें और आम एक्पेक्टिंग गुट रैली फ्रमियर और कल जब फेड की जो वीटिंग है उसका जो ऑटकम आएगा उस तो अगर वैसा कुछ होता है तो मुझे लगता है ये रैली बिल्कुल और तूर पकड़ेगी तो अमबुलिशन ना माकेट सानु और एडवाइज इन्वेस्टर्स तू कंटिनू तो अटूर पोजिशन ओके तो बाजार में रैली का दौर देख रहे हैं विकास जी अच्छे संकेत हैं ग्लोबली भी और चारो तरफ से एक पॉजिटिविटी बाजार में देखने को मिल रही है आईए अब कुछ स्टॉक स्पेसिफिक आक्शन समझते हैं विकास जी से विकास जी हफते भर का न पोजिशनल व्यू के लिए हिसाब से खरड़ारी करनी है तो मुझे लगता है करेंट लेवल्स पे नोसिल में खरड़ारी करनी चाहिए यह स्टोक आज दो सो इकतालिस के आसपास बंद हुआ है भारत की एक लीडिंग रबर केमिकल बनाने वाली कंपनी है जो की मेंली टाय और दूसरी जो रबर प्रोसेसिंग इंडस्ट्री जैसे फूट वेर इंडस्ट्री गलब्स है इन सब को केटर करती है जब अधरस कंपनी है 40 परसेंट से ज्यादा का इंका मार्केट शेर है पॉकुलर ब्रैंड से फंडामेंटल भी बहुत अच्छे है सप्टेंबर जो त अच्छेते 35 करोड का पैट था जो पिछले साल 29 करोड का पैट था तो इस स्टॉक में पोजिश्टन तोर पे मुझे खरीदारी करने की सलाह मेरी मेरा इसमें टाकेट है 260 रुपे का स्टॉप्लास रखना है 230 रुपे और जहां तक मेरी लॉंग तरम पीच का सवाल है एक र प्रण की प्रोजेक्स जैसे काम करती है बड़ इसके अलावा मेट्रो रेल्वेज फिर हाइवेज और एएरपोर्ट पोर्ट इन सब के लिए भी काम करती है तो कई सारे प्राइवेट सेक्टर प्रजेटर नामिगरामी कंपरी इनकी क्लाइं टिस्ट में आती है जैसे पंदरसो करोड के करीब के नए ओर्डर मिले है बैंगलोर मेट्रो से मिले है आई टे डेली से एंदाबाद मेट्रो से भी मिले है बाकि फर्णामेंटल्स बहुत अच्छे है एक अच्छी दिविडिन यीलड वाला इस्टॉक है 4.5 परसेंट की डिविडिन यील्ड है और और FISDAS का भी पुरा-पुरा भरोसा है, 20% stake-on करते हैं, जिसमें निप्वान है, LIC है, तो अले नाल एक अच्छी quality का stock है, जो एक portfolio का हिस्सा होना अच्छी है, मुझे रखता है, यहां से budget तक भी, railway sector के लिए, railway sector के लिए, काफी कुछ हम budget में expect कर रहे हैं, तो उसलियाद से एक अच्छी टेजी पुरे sector में जो हुई भी है, और आगे भी जारी बहने सी है, तो इसे stock में खरीदारी करने की सलहा, 9-12 मेने का मेरा target है, इसमें 475 रुप है, तो quickly recap दे देते हैं, positional view नोसल में रखने की सलहा आ रही है, विकास जी की ओर से, और long-term खरीदारी, rights में करन हैं, Sanjay जी स्वागत करते हैं, आपका बताएं, कौन सी stock पर सवाल है, हलो, मुश्कर मैं, नमाश्कर जी, मैं मेरे पास, एक श्टेर रंक अंडिया के 55 शेर हैं, तो क्या मैं लांग तर्वी रखता हूं जहां निकल जाओं वहां के, और ग्लैन फार्मा के हैं मैं, शेर, 1805 ठीक है, ठीक है, SBI और ग्लैन फार्मा पर राय लेना चाहरे हैं, SBI में कुछ मुनाफ़े के साथ या आगे बढ़ रहे हैं, तो वहीं ग्लैन फार्मा में हो रहा है इन्हें नुकसान, दोनों ही stocks में क्या राय रहेगी आपकी विकास जी? देखे स्वाती, stocks तो दोनों इन्हें अच्छी quality के पिक करे हैं, जहां तक SBI का सवाल है, तो PSU banking sector जो है बिल्कुल फ्लेवर रहा है इस तीजी का, हालनकि State Bank of India ने जो छोटी size के PSU banks है, उनके comparison में underperform किया है, छोटी size के PSU banks जैसे हम देख रहे हैं, आजकर Union Bank, Bank of Paharashtra, Central Bank, Bank, सब में धोधार तेजी हुई है, आज भी सब 7-10% तक बड़े हुए थे, मुझे रखता है, State Bank of India भी आप catch-up करना चाहिए, एक बहुत ही अच्छी quality की bank है, PSU banking stocks sector की leader है, और अभी जो Yes Bank में भी जो एक अच्छी तेजी बनी है, सोलर रुपे से आच्छी रुपे हो गया ह पिछले एक देड़ वीक में, उसमें चुकि यह 30% हिस्सेदारी ओन करती है, तो मुझे रखता है उसका भी एक प्रैक्शन इस पर आना चाहिए, बाकि All In All, PSU banking sector पर बुरिश हुए, State Bank of India is a good bet, इनको होड़ करना चाहिए, और जहां तक Gland Pharma का सवाल है, यह भी within the Pharma space एक quality की कंप्री है, अपने हाइच से अच्छा खासा पिता है, अलंकि मिमेशक को थोड़ा बहुत बुक्साना, बढ़ नचिंग डूरी मुझे लगता है, अगर समय देंगे तो अच्छा है, अच्छा है, इस स्टोक में भी देखते हो भी लेगा, तो होड़ करने की सला है, Gland Ph आरमा दोनों में होल्ड करने की सला आ रही है, संजे जी आपके लिए, चले बढ़ते हैं आगे, और अगला सवाल इस वक्त हमारे पास है, वो है, हावडा से दीपक कुमार मिश्रा पूछे, वोक हाट इनका शेर है, और 185 शेर इनके पास है, 515 रुपे, 15 पैसे का इनका ख इस स्टॉक पे तो मैं बहरिश हूँ, मुझे लगता है, बहुत बड़ा अंडर पर्फोर्मर रहा है, आलंकि निवेशक ने बहुत उचे लेवल्स पे लिया है, और काफी बड़े लोकसान में बेठा है, बट यहां पे भी मुझे लगता है, इस स्टॉक में निकल अगले सवाल की तरफ जाते हैं, पोने से प्रदी पोलेकर सवाल पूछ रहे हैं, इनका सवाल है टीटागड वैगन पर, टीटागड वैगन के हजार शहर इनके पास है, इनकी खरीद इस पर, जाना चाहरे हैं, इस टॉक में फिलहाल क्या स्ट्राटीजी रखे, और खरीद सकते हैं, क्योंकि फिलाल इसे इन्हें मुनाफ़ा है, अपने इस खरीद पर, और होल्ड करें या फिर अभी बेचने की सलाँ, पहले तो प्रदीप जी को मैं कॉंग्रिचुलेट करना चाहूंगा, अच्छे लेवल पर इन्हों ने इस स्टॉक को खरीदा और अभी तरफ बने रहे हैं, अल्मोस्ट डबल हो गया इनका स्टॉक, बट यहां पर भी थोड़ी देर पहले जब मैं राइज की चर्चा कर रहा था, तो मैंने कहा था कि मैं रेल्वे स्टॉक्स पर बुलिश हूँ, और यह रेल्वे सेक्टर के लिए रेल्वे वेगन्स बनाने वाली भ अगले सवाल के और बढ़ें, नवी मुंबई से रवी किरन का सवाल है, हमारे पास L.I.C. इनके पास है, 108 इनके पास शेयर है, 855 है, इस पर इनकी खरीद, जानना चाह रहे हैं कि अभी अगला कदम इनका L.I.C. पर क्या रहे, क्योंकि हैं इने 14,000 का नुक्सान, क्या करें सर, L.I.C. में? बुलिशू, यह स्टॉक भी एक अंडर वैलूड स्टॉक है, और फिर जो इनका एक्विटी पोर्टफोलियो है, बजार में जिस तरह की टेजी हुई है, मुझे लगता उसका भी मार्क टू मार्केट बहुत अच्छा वैलेशन होना चाहिए, तो all in all, from here on, I think we should see some more upside to hold करन जी पूछ रहे हैं, आंद्रा पेपर हैं इनके पास, विकास जी, 425 शेर हैं, और खरीद है इनकी 85 की, आंद्रा पेपर में समझना चाहरे हैं कि फिलार स्ट्राटिजी रखे क्या, बंपर मुनाफ़ा इन्हें अपने स्टॉक में हो रहा है, मुनाफ़े की साथ बने रहे है या फिर कुछ मुनाफ़ा वसूलने की आपकी सलह रहेगी? आपकी भी सिंगल यूज प्लास्टिक का बैन हो चुका है, चाइना में प्लिशन कंसर्स की वज़े से पेपर के प्रडेक्शन पे काफी रूख है, तो इन सब को देखते हुए और पेपर कंपनी इस ने अपने जो प्राइजिस है, मन्त और मन्त बढ़ा है, तो इन सब का आंदरा पेपर एक बहुत ही भेथरिंग क्वालिटी की कंपनी है, मुझे लगता है डिस्पाइट दा फेक्ट कि इनोंने इनको चार पास गुना मुनाफ़ा चल रहा है, बट फिर भी इन लेवल्स पर भी होल्ड करना चाहिए, आने वाले दिनों में और अपसाइट देख नुकसान भारी है इस पर इनको और दूसरा जो स्टाख है इनके पास है शैफलर का 175 शैर है और 3345 है इनका छैफलर पर खरीद भाव, छैफलर पर फिलहल इने इस पर भी बहुत भात जान कर नुकसान में बैठे हुए हैं, दोनोंहीं स्टॉक नुकसान के क्या स्ट्राटी विसे तो इन को दोनों जाताgypt की क्वालिटी इसे फिर्णामेंटरी इसे अच्छे स्टाक हैं, डोनों ही ऑच्छे स्टाक है डोनों ही अटकोंपोन प्रया स्टाक से स्टाक इनों ने में से यह हूं तल्भन हुआ है। अपने हाइच से अच्छा खासा करेक्ट होया हुआ स्टॉक है बट फ्रम हीर ओन मुझे लगता है अच्छे रिटरंज बनने चाहिए तो होल्ड करने की सलाओ और शेफलर तो एक जबरदस कंपनी है एक MNC स्टॉक है और मुझे लगता है कल के बाजार पर क्या रखे खास स्ट्राटिज और बाजार के लिए हम संकेत समझते हैं अनुल जी से जहां तक कल के बाजारों का सवाल है बारतिय बाजारों के बंद होने के वक्त दाव फूचर साथ पॉइंट उपर थे हमारे बाजार एक अच्छी रिकावरी दिखा कर मजबुती के साथ बंद हुए संकेत थोड़े बैतर होते दिख रहे है बैंक निफ्टी रिकॉर्ड हाईपर है ही लेकिन इंपोर्टन ये है कि आज अमेरिकी बाजारों में किस तरह का एक्शन होता है कल की 500 पॉइंट की टेजी के बाद आज अमेरिका में आने वाले है महंगई के आंकडे ये मेक और ब्रेक है अगर महंगई के आंकडे बाजार को पसंद आए तो फिर बस देखिए निफ्टी बैंक निफ्टी कल और तेज दोड लगाते वे नसर आएंगे और अगर महंगई के आंकडे कमजोर बाजार के हिसाब से अच्छे नहीं आए तो फिर जिन लेवल्स के आसपास आप बंद हो है वहाँ से थोड़ा फिसलने के भी आपके लिए आसार बंद है क्योंकि दो इंपोर्टेंट लेवल है अठराजार चास्सो और चावालीस अजार जिसके आसपास हम बंद हो है तो ये दोनों ही मेक और ब्रेक लेवल है अब आपको जो ध्यान में रखना है कल के लिए और अगले कुछ दिनों के लिए जो इंपोर्टेंट बात है 18,450 जब तक निफटी इसके निचे स्पोर्ट लेवल पर बनना हो तब तक तेज़ी के रुजान में रहिए बैंक निफटी जब तक 43,500 स्पोर्ट लेवल के नीचे बनना हो तब तक तेज़ी में रखिए इमिडियेटली जो रेंज है सपोर्ट की कल के लिए निफ्टी पर 18,450, 18,500 होगी उपरी स्टनों पर 18,775, 18,825 तक जाने की कोशिश हो सकती है बैंक डिफ्टी निफ्टी निश्ले स्टनों पर 43,500, 43,650 ये 500 पुईंट की रेंज करेगी सपोर्ट का काम 44,000 के पार निकल कर अगर बैंक डिफ्टी पर हम ठीक है तो फिर खुला नीला आकाश है, एकदम नया जोन, लाइफ टैम हाई, और फिर ओवरॉन आने वाले कुछ दिनों में 800,000 पॉइंट की तेजी का रास्ता खुलता है, तो अपने स्टॉप लोस को ट्रेल करते चलें और तेजी की पोजिशन बनाए रखें, यहाँ. अब कल के बाजार पर स्टॉक स्ट्राटेजी समझते हैं विकास जी आपसे, विकास जी इंट्राडे खरीदारी के लिए कौन से स्टॉक में स्ट्राटेजी बनाने की सला रहेंगे आपकी? आपके विशाका पर्टम पोर्ट्रस्ट, पेरदिक पोर्ट्रस्ट और इंडियाल पोर्ट्रस्ट इन चारों में वो हिस्टेदारी बेजदी, स्ट्रेजिक डैवेस्मेंट किया था, बाकी फंडामेंटल्स अच्छे इस कंपनी के और सरकार का जिस तरह से डिफेंस के प्र स्टॉप्लस रखना है 410 रुपे ओके तो ड्रेजिंग कॉर्परेशन ये है इंट्राडी खरीदारी की सलह आ रही है विकास सेथी जी की तरफ से, आई अब देख लेते हैं कल का उप्शन SMC Global के नितिन मुराग का हमारे साथ है नितिन जी स्वागत करते हैं कल के लिए ऑप्शन स्ट्राटिजी कहां रखी जाए कि रिलाइंस इंडेस्ट्रीज से फोकस करना चाहिए रिलाइंस इंडेस्ट्रीज की 26 की कॉल ओप्शन लेगे जो 56-57 के आसपास क्लोजिंग है जिसका स्टॉप लॉस होगा 40 का टारगेट होगा 85 का बट अभी सिंगापूर निफ्टी हम देख रहे हैं कि 175-75 पॉपर हो गई है तो हो सकता है गैप अप भी खुल जाए गैप खुलेगा तो फिर उपर के रेट पे जो भी होगा रिलाइंस की ही कॉल लेंगे जिसके टारगेट 85 हो सकते हैं स्टॉप लॉस 40 रुपीज होगा तो रेलाइंस इंडस्ट्रीज में ऑप्शन स्ट्राटेजी बनाने की सला आ रही है नितिन मुरारका की तरफ से नितिन जी धन्यवाद करेंगे शो में शामिल होने के लिए और विकास जी आपका भी कि अ LOल पपके जो सबस्सेस जी खरफ से टो बनाने की सुल्स बनाने की सबस्छा सार्म की सबस्सके शाने की अजय है इवादा से Сलाह सकतर्फ करेंश भी वे रही है मन्यवाद की तरफ संटी मैं वहीं हहा वहादो 9 शोग्य rozp 10 च क Deckhandoब की दो एी दोने की जूल झाहरे हो